आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आइए देख लेते हैं हमारा जो सवाल है वो हमसे क्या पूछ रहा है। तो सवाल है an insect that is commonly available from book shelves is. हमारी बुक शेल्फ्स के अंदर से हमें जनरली कौन सा इंसेक्ट देखने को मिलता है, हमें उसी का नाम बताना है, जो कि नीचे दिए गए हमारे ऑप्शनों में से होता है। तो आइए सबसे पहले बात करूँगा यहाँ पे ऑप्शन डी के बारे में, जो कि है मॉस्किटो। तो जो हमारा मॉस्किटो होता है वो हमें ऑलमोस्ट ऑल एनवायरनमेंट के अंदर ही हमें पाया जाता है। हाँ जी, बेसिकली ये हमें पाया जाता है टॉल ग्रासेस के अंदर, वीड्स के अंदर, होम्स के अंदर, फॉरेस्ट्स के अंदर। मतलब जो बेसिक नीड इसकी होती है ऐसा कुछ नहीं होती है, लेकिन जो थोड़ा बहुत इसको चाहिए होता है वो ये होता है कि एटलीस्ट आप पार्ट उसका वेट हो, यानी कि थोड़ी सी ह्यूमिड कंडीशंस उसको चाहिए होती हैं, वेट कंडीशंस चाहिए होती हैं। वैसे तो मॉस्किटो सारी ही जगह पाया जाता है, लेकिन ये थोड़ी बहुत इसकी कंडीशंस होती हैं। बता दूँ यहाँ पे जो हमारा मॉस्किटो है वो खाली हमें एस बुक कोल्ड टेम्परेचर्स में नहीं मिलता है। हाँ जी, जो एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर होते हैं वहाँ पे हमें मॉस्किटो नहीं मिलते हैं। जो मॉस्किटो है वो हमारे फ्लाई करके इधर उधर घूमते रहते हैं, घूमते मिलते हैं हमें फॉरेस्ट और इनके आसपास ही। और साथ ही साथ बता दूं जो मॉस्किटो है हमारे जो यहाँ पे ब्रीड करते हैं वो इन्हें चाहिए होता है स्टेगनेंट फ्रेश वाटर। हाँ जी, हाँ, इन्हें एक फ्रेश वाटर चाहिए होता है जो कि हिलता डुलता ना हो, वहाँ पे ये अपने एग्स को रिलीज कर जाते हैं। तो ये तो मैंने बात करी मॉस्किटो के बारे में। आइए बात कर लेते हैं एक बार ऑप्शन सी कॉकरोच के बारे में। तो जो हमारे कॉकरोच होते हैं उनको जो जगह पसंद होती है, यानी कि जो उनका हैबिटेट होता है वो मोस्टली रहता है वेट, डैम्प, डार्क और वार्म। हाँ जी, कुछ ऐसे एरियाज में हमें पाए जाते हैं हमारे कॉकरोचेस। साथ ही साथ जैसे कि हमारे एग्जांपल बताऊं तो सीवर्स हो गए, हमारे बेसमेंट्स हो गए, इनके अंदर हमारे अधिकतर कॉकरोचेस हमें पाए जाते हैं। साथ ही साथ कई बार हमें ये हमारे होम्स के अंदर वॉन्डर करते हुए भी मिल जाते हैं। तो ये तो मैंने बात करी हैबिटेट कॉकरोच के बारे में। बात करना चाहूँगा ऑप्शन बी के बारे में, जो कि ड्रोसोफिला। जो ड्रोसोफिला होती है वो हमारी फ्रूट फ्लाई होती है, और जो ड्रोसोफिला होती है ऐसा तो हमें वो भी मॉस्किटो की तरह सारे ही एनवायरनमेंट में पाई जाती है, लेकिन कुछ स्पेशल कंडीशन जैसे कि अगर मैं होम्स के बारे में बात कर रहा हूँ तो जो हमारे राइपनिंग फ्रूट होते हैं या फिर जो फर्मेंटेड फ्रूट्स होते हैं ये अधिकतर उनके आसपास ज़रूर दिखती है। जैसे कि इनका नाम भी है फ्रूट फ्लाई, वो इसलिए बोला जाता है कि अधिकतर हमें फ्रूट्स जो होते हैं राइपनिंग फ्रूट्स होते हैं उनके आसपास हमें देखने को मिलती है, छोटे छोटे साइज़ की होती हैं ये। बात करना चाहूँगा यहाँ पे मैं ऑप्शन ए के बारे में, जो कि है सिल्वर फिश। तो हमारी जो सिल्वर फिश होती है ये हमारी एक इंसेक्ट होती है, ये इसका नाम फिश है लेकिन ये फिश नहीं होती है, ये हमारी एक इंसेक्ट होते हैं जो हमें मिलते हैं डार्क और डैम्प कंडीशंस में। हाँ जी, डार्क और डैम्प कंडीशंस में हमें पाई जाती है सिल्वर फिश। जैसे कि हमारे एरियाज हो गए, बेसमेंट्स हो गए, किचन्स हो गए, तो उसके अंदर हमें ये बेसिकली पाई जाती हैं सिल्वर फिश इंसेक्ट। बात करूँ अगर एक स्पेशल करेक्टर के बारे में इस सिल्वर फिश के बारे में, तो ये स्पेशली हमारे अट्रैक्टेड रहते हैं पेपर की तरफ और डैम्प क्लॉथिंग की तरफ। जो हमारे डैम्प क्लॉथ्स होते हैं, यानी कि जो हमारे क्लॉथ्स हैं जो ख़राब हो रहे हैं, सड़ रहे हैं, उनको, उनकी तरफ ये स्पेशली ज़्यादा अट्रैक्टेड रहते हैं। तो जैसे कि अब हमने देखा कि जो हमारी सिल्वर फिश इंसेक्ट होता है वो हमारे पेपरों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट रहता है, यानी कि बुक शेल्फ में जो सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी पाई जाती है हमारी किसी इंसेक्ट की पाने की, तो हो जाता है option A, that is silver fish. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।